Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 1st of March 2022. तो गाइज आज है तारीख 1 मार्च 2022 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगेन मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर कनेक्ट होकर अपनी क्वेरीज को आप मुझसे पूछ सकते हो। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है ये वीडियो upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करते हैं, साथ ही साथ वन वर्ड क्वेश्चंस को भी देखते हैं। इसका मतलब क्या है कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनना है। लास्ट में मैंने आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस को लगा रखा है, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो लास्ट में इसको सॉल्व करना, जिससे कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हाँ मैं इन क्वेश्चंस को काफ़ी अच्छे से सॉल्व कर पाया हूँ। प्लस डेली बेसिस पर आप लोग प्रीलिम्स के लिए तैयारी कर पाओगे। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, अपने कल वाले क्वेश्चंस की आंसर की इसको देखेंगे, क्योंकि इनका डिस्कशन डेली बेसिस पर चलता है। तो कल की आंसर की मैं आप लोगों को बता रहा हूं, आप लोग चेक करना कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए और कितने गलत। पहला क्वेश्चन कल आपसे पूछा गया था जो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, ठीक है, जो कि चाइना और वियतनाम के अंदर देखने को मिलता था, लेकिन चाइना वियतनाम से ये जो प्रजाति है वो पूरी तरह से विलुप्त हो चुकी है ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से। तो इस सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल का साइंटिफिक नेम क्या है, तो इसका नाम है क्रोकोडाइलस पोरोसस। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था जो गल्फ ऑफ अकाबा है ये दो देशों को सेपरेट करती है, वो दो देश कौन-कौन से हैं, तो एक है जॉर्डन, दूसरा है इजिप्ट। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, एक जॉइंट टीम ऑफ एक्सपर्ट है, यहां पर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी आईआईटी दिल्ली है, और इसके साथ एक और बॉडी ने मिलकर अभी क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन को डिमॉन्स्ट्रेट किया है। तो आईआईटी के साथ दूसरी बॉडी कौन सी है, वो है DRDO, that is defence research and development organisation. अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि कौन सा आइलैंड है जिसने दुनिया का पहला कंजर्वेशन एरिया बना दिया है सी क्यूकम्बर्स के लिए, तो वो है लक्षद्वीप आइलैंड। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि ऐसी कौन सी स्कीम है जो कि यहां पर फार्मर्स को इनकम सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है, इनफैक्ट छह हजार रुपए देने की बात करती है एनुअली टू थाउजेंड इंस्टॉलमेंट के फॉर्म में, तो वो स्कीम है पीएम किसान स्कीम। आई होप आप सभी लोगों ने इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बिल्कुल सही सही दिए होंगे, और यहाँ पर आशा करता हूं कि आप लोगों को डेफिनेटली ये वीडियो काफी हेल्प किया होगा। तो आज भी हम लोग बहुत कुछ नया डिस्कस करने वाले हैं, स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। ये हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात की गई है चेरनोबिल डिजास्टर के बारे में, काफी चर्चा में है, एक एक करके सारी चीजें डिस्कस करेंगे, बस खाली ध्यान से वीडियो को सुनते हुए चलना, और क्योंकि इन्हीं आर्टिकल से क्वेश्चंस को तैयार किया गया है जो कि आप वीडियो के लास्ट में सॉल्व करोगे, ठीक है। तो एक डिजास्टर हुआ था, चेरनोबिल डिजास्टर, ये बहुत पहले की बात है, यूक्रेन के अंदर। यूक्रेन के अंदर एक जगह है चेरनोबिल, ठीक है, वहीं पर न्यूक्लियर प्लांट्स थे, ठीक है, जिनके अंदर एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ। अब वो न्यूक्लियर प्लांट्स के मेल फंक्शन की वजह से मतलब वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाया, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ था। तो दुनिया का एक सबसे खतरनाक न्यूक्लियर डिजास्टर या फिर आप कह सकते हो दुनिया का अभी तक का सबसे भयंकर परमाणु हादसा ये चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर ही है, ये आपको ध्यान रखना। उसके बाद फुकुशिमा वाला है, ये भी आपको याद होगा, हमने काफी दिन पहले इसको भी डिस्कस किया था। बट ये चर्चा में क्यों है तो आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस ने इस प्रॉपर तरीके से आर्टिकल को कवर किया है और एक्सप्लेन सेक्शन पर काफी डिटेल में समझाया है, तो यहीं से आर्टिकल को उठाया गया। यहाँ पे बोला यह गया, रिसेंटली आपको पता होगा मैंने The Hindu के अंदर डिस्कशन किया था कि रशिया ने जो ये चेरनोबिल प्लांट है इसके ऊपर पूरी तरह से कब्जा कर लिया या फिर आप कह सकते हो इसको जब्त कर लिया है, ठीक है। यहाँ पर पूरी तरह से कंट्रोल हासिल कर लिया है चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर साइट के ऊपर। अब यहाँ पर जब इन्होंने पूरी तरह से इसको जब्त किया तो थोड़ा बहुत रेडिएशन देखने को मिला है, ये यहाँ पर न्यूज़ आ रही है काफ़ी तेजी से। तो हम डिस्कस करते हैं पहले तो ये चेरनोबिल डिजास्टर आखिर था क्या, ठीक है। तो इसका हिस्ट्री जानते हैं। तो देखो ये चेरनोबिल ट्रेजेडी है, ये बेसिकली एक रिजल्ट था न्यूक्लियर एक्सीडेंट का, मतलब एक न्यूक्लियर एक्सीडेंट हुआ। कब हुआ? 26 अप्रैल 1986 में। अब मैंने आपको बताया यूक्रेन में एक चेरनोबिल नामक जगह है, ठीक है, वहां पर न्यूक्लियर प्लांट्स हैं। उस न्यूक्लियर प्लांट के अंदर जो रिएक्टर नंबर 4 था, इसी के अंदर एक सबसे बड़ा विस्फोट देखने को मिला था। मैं आपको बताता हूं पहले लोकेशन के थ्रू, क्योंकि लोकेशन जब तक नहीं देखोगे तब तक अच्छे से क्लियर होगा नहीं। जब आप लोग मैप देखोगे तो ऊपर आपको बेलारूस नजर आएगा, नीचे यूक्रेन नजर आएगा। यूक्रेन से इधर देखोगे तो आपको रशिया नजर आएगा, जो कि मैप प्रॉपर ड्रॉ नहीं है। बट अगर हम लोग बात करें यूक्रेन और रशिया के, सॉरी यूक्रेन और बेलारूस के बीच में ही आपको यहाँ पर ये चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स देखने को मिल जाते हैं। अगर हम लोग एग्जैक्टली लोकेशन की बात करें तो इस वाले मैप पर आओ। यूक्रेन की कैपिटल मान लो कीव यहाँ पर है, तो कीव से लगभग 130 किलोमीटर दूर, 130 किलोमीटर दूरी पर एक जगह है जिसका नाम है प्रिप्यात। तो प्रिप्यात जगह पर ही यहाँ पर ये चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट देखने को मिलते हैं। इन्हीं पावर प्लांट के अंदर ये 1986 में एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ था। क्लियर हुआ? और ये जो विस्फोट है ये आपको एक बात और ध्यान रखनी होगी, ये मैं बता रहा हूं 1986 की बात है, मतलब उस समय ये पूरा का पूरा यूएसएसआर हुआ करता था, क्योंकि आपको मालूम होगा 1991 में जाकर यूएसएसआर टूटा था, उससे पहले यहां पर ये एरिया कुछ इस प्रकार से नजर आता था। यहां पर चाहे वो रशिया हुआ, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, ये सब यहां पर मिलाकर पूरा एक देश हुआ करता था। तो 1991 में ये टूटा, ठीक है, सब अलग-अलग हो गए और इस वाले एरिया में मतलब कि अलग-अलग होने से पहले यहाँ पर ये पूरा का पूरा डिजास्टर हो चुका था। ये आपको यूक्रेन देखने को मिलेगा, ये रशिया देखने को मिलेगा, इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर यहाँ पर ये डिजास्टर हुआ। नाउ हम लोग एक चीज़ और देखते हैं, वो यह है कि इस डिजास्टर के अंदर लगभग 8.4 मिलियन पीपल काफ़ी बुरी तरह से सफ़र करे इस रेडिएशन की वजह से, क्योंकि जब यह विस्फोट हुआ तो इसमें से रेडिएशन बहुत ज़्यादा मात्रा में निकली और उस रेडिएशन की वजह से काफ़ी कैंसर वगैरह फैल गया और काफ़ी सारे लोगों की जान गई।
और बोला यह जाता है कि देखो हिरोशिमा जो जापान के अंदर है वहां पर एटॉमिक बॉम्ब गिराए गए थे, ये आपने बहुत पहले से पढ़ा होगा, सबको पता है। तो ये जो एटॉमिक बॉम्ब गिराए गए थे इससे भी 400 गुना ज्यादा खतरनाक रेडिएशन यहां पर फैला था जब ये पूरा डिजास्टर हुआ। तो आप खुद समझ सकते हो कि कितना ज्यादा डिजास्टरस ये रहा होगा। तो 400 गुना ज्यादा रेडिएशन निकल कर आया था, इसको हम लोग अगर हिरोशिमा वाला इंसिडेंट से इसको कंपेयर करें तो। साथ ही साथ एक और इंफॉर्मेशन जो कि आपको ध्यान रखनी है, इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए साल 2016 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने एक रिजोल्यूशन अडॉप्ट किया और इन्होंने बोला कि हम लोग 26 अप्रैल को देखेंगे as a international Chernobyl disaster remembrance day. ध्यान रखना तो 26 अप्रैल को कौन सा डे है, international Chernobyl disaster remembrance day, जो कि हम इस पूरे डिजास्टर को रिमेंबर करते हैं। क्लियर हुआ? बाकी मैंने आपको ये बता ही दिया। अब यहाँ पर चेरनोबिल डिजास्टर को लेकर कुछ यहाँ पर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो कि डायरेक्टली आपको प्रीलिम्स में हेल्प कर सकती है। जैसे ये डिजास्टर कब हुआ, तो अप्रैल 1986 की बात है। कारण क्या था, न्यूक्लियर रिएक्टर मेलफंक्शन, मतलब न्यूक्लियर रिएक्टर प्रॉपर काम नहीं कर पाया। नाउ जब हम बात करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर की, तो हम लोग इसके अंदर क्या काम कर रहे होते हैं, फिशन काम काम कर रहे होते हैं, ठीक है। हम लोग फिशन का प्रोसेस चला रहे होते हैं, क्योंकि आपको पता होगा फिशन और फ्यूजन ये दोनों अलग-अलग प्रोसेस हैं। मैंने काफी बार इनके बारे में डिटेल से समझा रखा है। तो यहाँ पर क्या है, जो यूरेनियम है उसको हमें तोड़ना है। अब यूरेनियम को हम लोग तोड़ रहे हैं, बट यहाँ पर क्या हुआ, जो मेल फंक्शन है, इस मेल फंक्शन के अंदर हुआ क्या था, जो कूलिंग इफेक्ट था वो काम करना बंद कर दिया और ये कूल नहीं हो पाया और ये यूक्रेन, ये जो यूरेनियम है ये टूटते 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 अपने आप में बहुत ज्यादा विस्फोट हो चुका था। ये इंसिडेंट देखने को मिला इस चेरनोबिल डिजास्टर के टाइम पर। लोकेशन क्या थी, I hope आपको क्लियर हो चुकी है। यूक्रेन के अंदर चेरनोबिल एग्जैक्टली बात करें तो यहाँ पर यूक्रेन के अंदर जो यूक्रेन की कैपिटल है कीव, उससे 130 किलोमीटर प्रिप्यात नामक जगह पर यह पूरा डिजास्टर हुआ था। अब ये डिजास्टर की वजह से कौन-कौन से कंट्रीज के ऊपर बुरा असर पड़ा, तो यूक्रेन, बेलारूस और रशिया, ये तीनों ही यहाँ पर काफी सफर करे। जो रेडियो एक्टिव वेस्ट है वो कौन-कौन से निकल कर आए हैं, आयोडीन 131 और सेसियम 137, ये सबसे ज्यादा रेडियो एक्टिव वेस्ट देखने को मिले हैं। बहुत सारा जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है वो तो कूड़े के अंदर और जो भी कचरा था उसके अंदर यहाँ पर सेटल हो गया, बट जो हल्के हल्के रेडियो एक्टिव मटेरियल्स थे वो हवा के थ्रू फैलते चले गए, हवा के थ्रू यहाँ पर हवा की फ्लो के साथ अलग अलग कंट्रीज के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो पहुंच गए। तो इससे भी यहाँ पर काफी नुकसान देखने को मिला था। लोकेशन मैंने आप लोग को ऑलरेडी दिखा दी है। नाउ एग्जैक्टली यहाँ पर चेरनोबिल डिजास्टर क्या था मैंने भी आप लोग को सिंपल शब्दों में बता दिया है। इसको लिखना कैसे है ये भी आप लोगों को देख लिया है। अब बात करते हैं ये प्लांट एग्जैक्टली कहाँ पे लोकेटेड है, आपको पता चल चुका है। यूक्रेन की कैपिटल कीव से 130 किलोमीटर दूर प्रिप्यात वाली जगह पर यह पूरा प्लांट देखने को मिलता है, ठीक है। इस पूरे इंसिडेंट के बाद में लगभग 18 मिलियन सोवियत रूबल्स की जरूरत पड़ी थी ताकि एनवायरनमेंट को न्यूक्लियर रेडिएशन से फ्री बनाया जा सके, क्योंकि रेडिएशन अपने आप में बहुत ज्यादा फैल चुका था।
क्लियर हुआ? उसके बाद कुछ साइंटिस्ट यहाँ पर बोलते हैं कि अभी सिचुएशन वहां पर कुछ इस प्रकार से हो चुकी है कि कोई भी इंसान वहां पर आने वाले चौबीस हजार साल तक नहीं जा सकता, ठीक है, क्योंकि यहां पर बहुत सारा जो न्यूक्लियर वेस्ट है वो स्टोर हुआ हुआ पड़ा हुआ है, जो कि अपने आप में बहुत खतरनाक है। और पता है आज के टाइम पर उस जगह को हम लोगों ने कैसे रख रखा है, ये आप देख पाओगे। ये पूरा पावर प्लांट है, तो इसको इस तरीके से यहाँ पर कवर कर रखा है एक प्रोटेक्टिव शील्ड के साथ में, ताकि जो ये रेडिएशन है ये बाहर ना निकले। तो आज के टाइम पर ये सिनेरियो है वहां पर, अ, चेरनोबिल डिजास्टर के अंदर, ठीक है। तो I hope आपको ये पूरी तरह से क्लियर हो गया। नाउ अभी हम क्वेश्चन पर आते हैं कि रशिया इस चेरनोबिल वाली जगह को, चेरनोबिल साइट को कैप्चर क्यों कर रहा है। देखो, रशियन आर्मी जानबूझकर इस चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट को कैप्चर कर चुकी है। क्यों? क्योंकि चेरनोबिल यहां पर एक बहुत, अ, छोटा सा रूट देखने को मिलता है। चेरनोबिल के माध्यम से आराम से कीव में पहुंचा जा सकता है, ठीक है। और कीव में कैसे पहुंचेंगे? बेलारूस के माध्यम से। मतलब क्या है? मतलब इसको समझो, ठीक है। जब आप लोग यहां पर इस मैप को देखते हो, यहां पर बेलारूस है, इधर रशिया है, और बेलारूस रशिया दोनों भाई भाई हैं, आप कह सकते हो दोनों यहां पर बिल्कुल सगे हैं, ठीक है। इनफैक्ट आप कह सकते हो बेलारूस, अगर पॉसिबिलिटी है कि बेलारूस ज्वाइन हो जाए रशिया के साथ में आने वाले टाइम पर, ठीक है। तो इतने ज्यादा सगे हैं दोनों। अब क्या होगा, रशिया का पूरी तरह से एक्सेस है बेलारूस के ऊपर, और यहां पर मैंने आपको बताया ये पूरी तरह से चेरनोबिल, अ, जो साइट है वो लोकेटेड है। तो अभी क्या है, रशिया का पूरा एक्सेस है, तो यहां पर ये वाली जब जगह रशिया कैप्चर कर लेगा तो आराम से बेलारूस के माध्यम से यहां पे पहुंच पाएगा। और यहां से मैंने आपको बताया कि जो कीव है, यूक्रेन की जो कैपिटल कीव है वो लगभग 130 किलोमीटर दूरी पर है। तो रशिया इस वाली जगह पर जिसको कैप्चर कर लेगा तो उसके बाद आराम से यूक्रेन की कैपिटल को भी कब्जा लेगा, ठीक है। अगर यूक्रेन की कैपिटल यहां पर जाती है तो समझ लो पूरी तरह से यूक्रेन यहां पर हार जाता है। इस प्रकार का सिनेरियो यहां पर नजर आने वाला है, ठीक है। तो आप लोग देख पाओगे, ये मैंने आपको बताया बहुत तेजी से यहां पर रशिया यूक्रेन की कैपिटल तक पहुंच सकता है इस वाले रूट के माध्यम से। इसी वजह से यहां पर रशिया ने इस पर्टिकुलर एरिया को कब्जा रखा है। क्लियर हुआ? तो मैंने आपको सारी चीजें जो भी इंपॉर्टेंट है वो बता दी हैं। I hope आपको आर्टिकल काफी अच्छे से क्लियर हो चुका है। काफी सिंपल शब्दों में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। और आपको करना क्या है, आपको सिर्फ और सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो और अपना सपोर्ट दिखा दो, और बस खाली ध्यान से सुनते हुए चलना। लास्ट में क्वेश्चंस काफी इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा आपको सॉल्व करने में। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। सेकंड आर्टिकल बात करता है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। कुछ नया सीखने वाले हैं इसके अंदर। एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है, बहुत जबरदस्त आर्टिकल होने वाला है। अगेन इंडियन एक्सप्रेस का यह आर्टिकल है। यहां पर भारत ने एक टारगेट रखा है कि हम लोग 2025 तक लगभग 500 नए आइटम्स बनाएंगे इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग को लेकर। तो एक एक करके समझेंगे एग्जैक्टली क्या है। तो इंडियन एक्सप्रेस का आपको ये आर्टिकल देखने को मिलेगा। यहां पर समझाया गया, क्या समझाया गया, जो हमारी ministry of electronics and information technology है, इन्होंने यहां पर एम किया है कि ये क्या करने वाले हैं, जो इंडिया का शेयर है इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, इस इंडस्ट्री के अंदर जो भारत का शेयर है अभी बहुत कम है। इसको आने वाले पाँच सालों के अंदर हम लोग ग्रो करने वाले हैं, पाँच परसेंट तक यहाँ पर पहुंचाने वाले हैं। और यहाँ पे बोला गया इससे हमारी कमाई भी बहुत होगी। जब हम लोग इस सेक्टर के अंदर घुसेंगे, हमारा शेयर इंक्रीज होगा, हम यहाँ पर डेवलप करेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर ये सेक्टर हम लोग को कमा कर देगा। और हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि लगभग वन बिलियन डॉलर्स तक का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है ये आने वाले टाइम पर हम लोगों को प्रोवाइड करवाने वाला है। और यहाँ पर ये जो स्ट्रेटजी है, चलो इसके बारे में आगे बात करेंगे, आगे भी यहाँ पर मेंशन्ड है। तो पहले तो मैं आप लोगों को बताता हूँ इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग को लेकर। देखो एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग ये क्या है, ये आप लोग देख पाओगे एक तरीके से कंप्यूटर एडिट डिजाइनिंग है। मतलब क्या है, देखो मैं आपको कुछ वीडियोस दिखा रहा हूं आगे, बस खाली ध्यान से चलते हुए, ध्यान से देखते हुए चलना। ये आपको वीडियो दिख रही है, कंप्यूटर के अंदर एक आपने प्रोडक्ट को डिजाइन कर लिया, ठीक है। इसको डिजाइन करने के बाद क्या होगा, अब इसको हम लोग इस तरीके से एक मशीन होगी, उस मशीन से एक थ्री के उसमें बनाया जाएगा, ठीक है। तो जिस भी चीज़ को डिजाइन करेंगे कंप्यूटर के अंदर उसको आराम से यहाँ पर बनाया जा सकता है, वो भी एक तरीके से थ्री के फॉर्म में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, ये हमारी एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है। क्या होता है यहाँ पर हमने कंप्यूटर के अंदर एक ब्लूप्रिंट तैयार किया। अब ब्लूप्रिंट तैयार करने के बाद जो मशीन है वो उसको बनाना चालू कर देगी, असलियत में उसको बना देगी, लेयर के ऊपर लेयर, लेयर के ऊपर लेयर बना बनाकर यहाँ पर उसको असलियत में बना दिया जाएगा, एक थ्री मॉडल हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्यूटर का इस्तेमाल होता है, कंप्यूटर एडिट डिजाइनिंग का इस्तेमाल होता है, ताकि हम लोग एक ओरिजिनल प्रोडक्ट को बना सकें। जो आपने कंप्यूटर के अंदर ब्लूप्रिंट तैयार किया है उसको ओरिजिनल में, ओरिजिनल में बनाया जा सकता है, ठीक है, थ्री में बनाया जा सकता है। ये आपको ध्यान रखना है, लेयर के ऊपर लेयर चढ़ाकर, जैसे अभी आप लोगों ने इस वीडियो में देखा, ठीक है। ये आप देख पाओगे इस प्रकार से लेयर के ऊपर लेयर चढ़ाकर ये जो एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग वाली मशीन है वो इस पूरे प्रोडक्ट को बना रही है। क्लियर हुआ? आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ चुका है। नाउ अगर हम लोग बात करें कुछ सॉफ्टवेयर की मदद से, यहाँ पर क्या होता है, ये जो हम जो भी बनाते हैं कंप्यूटर के अंदर, जो भी डेवलप करते हैं उसको असलियत में हम लोग यहाँ पर बना पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अलग-अलग चीज़ें चाहिए होती है, मशीन चाहिए होती है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, जो कि यहाँ पर जो कि आपका ब्लूप्रिंट है उसको रियलिटी में डेवलप कर देती है, रियलिटी में यहाँ पर बना देती है। जैसे कि ये मशीन है, ये मशीन क्या है, ये मशीन कंप्यूटर से कनेक्टेड है। कंप्यूटर में एक अच्छा सा डिज़ाइन आया, ब्लूप्रिंट आया, आपने उसको तैयार किया। अब उसको आप असलियत में बनाना चाहते हो, रियलिटी में उसको देखना चाहते हो, तो यहाँ पर इस प्रकार से वो मशीन बनाकर तैयार कर देगी। इसको हम लोग बोलते हैं एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। अब एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के सेक्टर में अगर हम बात करें दुनिया भर का कितना खर्चा हो रहा है, तो दुनिया भर यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से इसके अंदर इन्वॉल्व हो चुकी है। ग्लोबल स्पेंडिंग जो है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के अंदर 2019 में वो लगभग 13.8 बिलियन डॉलर्स की थी, जिसमें ग्रोथ हम लोग को 23.5% पर एनम की देखने को मिली है। और बोला यह जा रहा है ये 2019 से हम लोग 2024 तक की एक्सपेक्टेशन ये कर रहे हैं, ये जो 13.8 बिलियन डॉलर्स का ये अमाउंट है ये इंक्रीज होकर 34.8 बिलियन डॉलर्स तक का पहुंचेगा स्पेंडिंग, मतलब इतना पैसा खर्चा जाएगा इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के ऊपर।
और सच सच बताया गया जो हमारी यहाँ पर स्ट्रेटेजी है, हमारी स्ट्रेटेजी ये है कि हम लोग 2025 तक अपने कुछ टारगेट सेट करेंगे और इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से आगे बढ़ेंगे, 100 नए स्टार्टअप्स खड़े करेंगे, प्लस हम लोग 500 अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनाने वाले हैं इस एडिटिंग मैन्युफैक्चरिंग की मदद से। ठीक है, तो अलग-अलग प्रोडक्ट्स इस प्रकार से जो है ये 500 प्रोडक्ट्स हम लोग तैयार करेंगे, ये हमारा गोल रहने वाला है। नाउ अब इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग का इंपॉर्टेंस क्या हो सकता है, तो इंपॉर्टेंस पहला है एडिशन टू जीडीपी। अगेन यहाँ पर क्या होगा, जब इस प्रोडक्ट को हम लोग डेवलप करेंगे तो इससे यहाँ पर हम लोग कुछ ना कुछ इनकम जनरेट कर पाएंगे और आशा हम लोग ये करके बैठे हैं कि लगभग आने वाले टाइम पर एक बिलियन डॉलर्स का जो अमाउंट है वो हमारे जीडीपी के अंदर ऐड हो जाएगा। साथ ही साथ क्या होगा, अब ऑब्वियस सी बात है स्टार्टअप शुरू हो रहे हैं, इंडस्ट्रीज लग रही हैं, तो लोगों की आवश्यकता पड़ेगी कि लोग जाकर काम करें। अब जब लोगों की आवश्यकता पड़ेगी तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी ज़्यादा होंगी, लोगों को जॉब्स मिलती हुई नजर आएंगी। जो नए स्टार्टअप्स हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं या नई नई जॉब्स देंगी, एटलीस्ट वन लाख नई स्किल्ड वर्कर्स को यहाँ पर जॉब्स मिलने वाली आने वाले तीन सालों के अंदर, ये भी हमारे पास डेटा आता है। साथ ही साथ जो भी हमारे टेक्निकल और इकोनॉमिक रुकावटें हैं वो सब यहाँ पर हम लोग ओवरकम कर पाएंगे। आईटी मिनिस्ट्री हमारी पूरी तरह से रेडी है। एक नेशनल पॉलिसी के साथ में हम लोग थ्री डी प्रिंटिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट करेंगे एक इंडस्ट्रियल स्केल पर। साथ ही साथ डोमेस्टिक कंपनीज जो हमारे कंट्री के अंदर कंपनीज होंगी उनकी मदद करेंगे ताकि जो भी उनको प्रॉब्लम आ रही है, टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है, उन सबसे रिजॉल्व किया जा सके। और साथ साथ यहाँ पर जैसे यूएस चाइना आज के टाइम पर इस एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के अंदर आगे बढ़ रहे हैं, हम उनके साथ ऐड हो जाएंगे आने वाले टाइम पर। तो हमारा फोकस है हम लोग इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री को भी काफ़ी अच्छे से टारगेट करें। आई होप आपको एक एक बात अच्छे से क्लियर हुई। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, चर्चा करता है पी एट आई एयरक्राफ्ट के बारे में। बहुत कुछ जानने को मिलेगा यहाँ पर, इंडिया यूएस के रिलेशंस के बारे में हम लोग समझने, समझने वाले हैं। तो The Hindu का आर्टिकल है, आप देख पाओगे जो नेवी है हमारी उसको अब यहाँ पर बारहवां पी एट आई एयरक्राफ्ट मिला है। यहाँ पर The Hindu ने काफ़ी अच्छे से इसको समझाया है, यहाँ से इस आर्टिकल को लिया गया। अब यहाँ पर देखो जो ये एयर मैन्युफैक्चरर बोइंग है, मतलब बोइंग कंपनी जो कि यहाँ पर इस प्रकार के एयरक्राफ्ट्स को बना रही है, तो एयर मैन्युफैक्चरर जो एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर जो बोइंग है, इसने अभी बारहवां P eight I long range maritime patrol aircraft हमें सौंप दिया है, इंडियन नेवी को डिलीवर कर दिया है। अब ये जो एयरक्राफ्ट है आपको कुछ इस प्रकार से ये देखने को मिलेगा। ये एयरक्राफ्ट दस्तक मारने के लिए, खासकर समुद्र वाले एरिया पर दस्तक मारने के लिए काम करता है। जो ये पी एट आई एयरक्राफ्ट है ये इंडियन नेवी का खुद का एक इंटीग्रल पार्ट है। हम लोग काफ़ी सारे एयरक्राफ्ट्स यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं और लगभग आप कह सकते हो कि 2013 से हम लोग यहाँ पर इसको इंडक्ट कर चुके हैं। अभी ये बारहवां एयरक्राफ्ट है, आपको ये ध्यान रखना है। नाउ जो ये पी एट आई एयरक्राफ्ट है ये basically P eight A Poseidon aircraft का ही एक वेरिएंट है जो कि बोइंग ने बनाया है। और ये जो पी एट आई एयरक्राफ्ट है ये रिप्लेस कर चुका है यूएस की नेवी का जो पुराना वाला पी थ्री फ्लीट था, इसको रिप्लेस करके ये नया वाला बनाया गया है। ठीक है, long range multi mission maritime patrol aircraft है, जैसे मैंने आपको बताया समुद्र के स्तर पर ये निगरानी रखने में मदद करेगा।
प्लस इसके अंदर और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में, ठीक है। नवंबर 2019 में जो डीएसी है, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, इसने यहाँ पर इसको खरीदने के लिए जो भी डील थी उसको अप्रूव कर दिया था, ठीक है। अगर हम लोग बात करें डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल सारी चीज़ें देखता है कि हम लोग कौन कौन से कंट्री से कौन कौन से डिफेंस इक्विपमेंट्स को खरीद रहे हैं, तो उसका अप्रूवल डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल देता है। मई 2021 की बात है, जो यूएस स्टेट डिपार्टमेंट है, इन्होंने यहाँ पर एक और प्रपोजल अप्रूव किया और इन्होंने यहाँ पर बोला कि लगभग छः पी एट आई पेट्रोल जो एयरक्राफ्ट हैं वो हम लोग बेचेंगे, ठीक है। इनके रिगार्डिंग जो इक्विपमेंट्स है वो भी हम लोग बेचेंगे। तो इसको लेकर यहाँ पर एक डील थी जिसका अमाउंट लगभग 2.48 बिलियन डॉलर्स का यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो मई 2021 के अंदर यूएस की तरफ से इस पूरे मतलब इस पूरे सेल को, यानी कि ये जो बेचना है इसको अप्रूव कर दिया गया था। तो ये काम यूएस की साइड से हुआ। नाउ बात करते हैं इसके फीचर्स क्या हैं। जो पी एट आई एयरक्राफ्ट है इसके अंदर आपको long range anti submarine warfare देखने को मिलेगा, मतलब कि ये हवा में उड़ेगा, नीचे समुद्र के अंदर एक पनडुब्बी है तो उस पनडुब्बी को यहाँ पर ये शूट डाउन कर सकता है, पनडुब्बी को उड़ा सकता है, ठीक है। साथ साथ यहाँ पर एंटी सरफेस वॉरफेयर है और इंटेलिजेंस सर्विलांस देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छी तरीके से निगरानी रखने में मदद करेगा। उसके बाद इसकी जो स्पीड है वो काफ़ी हाई है, हाई एंड्योरेंस देखने को मिलेगा। और उसके बाद ये जो एयरक्राफ्ट है इसके अंदर यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है, वो क्या है कि ये देखो जो छह पी एट आई एयरक्राफ्ट है, ठीक है, इसके अंदर इंस्टॉल रहेगा कुछ एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम। जो एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम है ये मदद करेगा इंडिया को काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन जानने के लिए। अब ये कैसे मैं आपको बताऊंगा, देखो भारत ने क्या कर रखा है ना, कोमकासा साइन कर रखा है यूएस के साथ में। पहले मैं आपको कोमकासा के बारे में बताता हूँ, कोमकासा अग्रीमेंट है क्या। कोमकासा की फुल फॉर्म है कम्युनिकेशन कॉम्पेटेबिलिटी सिक्योरिटी अग्रीमेंट, इसकी फुल फॉर्म है। इसका मतलब यह है कि आप कह सकते हो कि जो यूएस है, ठीक है, अब मान लो यहाँ पर यूएस काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन को यहाँ पर शेयर कर रहा है, ठीक है, तो मान लो यूएस के दो प्लेन उड़ रहे हैं, एक प्लेन ये उड़ रहा है ए और एक प्लेन ये उड़ रहा है बी। अब ये दोनों आपस में कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं। अब वो जो बातचीत करेंगे वो बिल्कुल एनक्रिप्टेड होगा। एनक्रिप्टेड मतलब कोई जो तीसरा बंदा है उसको हवा में ट्रैक नहीं कर पाएगा। मतलब ये जो मान लो एक व्यक्ति है, ये यहाँ पर कुछ भेज रहा है, इसने लिख के भेज दिया वेपन, तो ये वेपन लिखा हुआ इसके पास नहीं जाएगा, इसके पास लिखा हुआ जाएगा कोई सिंबल बन जाएगा, डॉलर, ठीक है, हैशटैग, कुछ भी ऐसा सिंबल बन के चला जाएगा, ठीक है। तो मतलब और फिर दोनों के पास यहाँ पर मशीन होंगी, ठीक है, वो यहाँ पर पेयर में मशीन बनती है, एक मशीन इसके पास होगी, एक मशीन इसके पास होगी। तो ये यहाँ से मैसेज भेजेगा, मैसेज भेजेगा, वो मैसेज यहाँ पर कोड में बनकर जाएगा, फिर इसके पास मैसेज जाएगा मशीन के अंदर और वो यहाँ पर पता चल जाएगा कि यहाँ पर ये वेपन ही लिखा हुआ है। मतलब बीच में ये कोड बना रहेगा। तो बीच में जो हैकिंग हो जाती है, बीच में से जो यहाँ पर डेटा को निकाला जाता है, पता लगा लिया जाता है कि क्या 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 मैसेज सेंड कर रहे हैं, तो वो हैकिंग यहाँ पर हो नहीं पाएगी। इसको हम लोग बोलते हैं एनक्रिप्टेड बातचीत। तो ये बेसिकली फीचर आपको देखने को मिलेगा पी एट आई एयरक्राफ्ट के अंदर। तो पी एट आई एयरक्राफ्ट के अंदर ये इन्वॉल्व किया गया है, तो आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है।
जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि देखो ये जो पी एट आई एयरक्राफ्ट है इसके अंदर ये एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम रहेगा, जिसमें से मान लो भारत का कोई भी व्यक्ति, मान लो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से बातचीत कर रहा है तो हम लोगों का जो बातचीत है वो एनक्रिप्टेड रहेगा। देखो हमारी बातचीत से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जो हमारी फोर्सेस हैं, नेवी है, उनकी बातचीत बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। वो किसी मिशन पर है, कोई बातचीत करें तो वो ट्रैक की जा सकती है, लेकिन यहाँ पर इसके अंदर एक ये सिस्टम लगा पड़ा है जिसमें यहाँ पर आप कह सकते हो ये ट्रैक नहीं हो सकता। अब ये यूएस हम लोगों को प्रोवाइड करवा रहा है, यूएस हम लोग को इसलिए प्रोवाइड करवा रहा है क्योंकि हम लोगों ने कोमकासा एग्रीमेंट को साइन कर रखा है, ठीक है। कोमकासा क्या होता है मैंने अभी आप लोग को इसकी फुल फॉर्म बताई है, ठीक है। तो यहाँ पर साइन करवा रखा है हम लोगों ने। कोमकासा के साथ साथ हम लोगों ने और भी तीन एग्रीमेंट साइन किया। आपको ध्यान रखना है, मैंने आपको इस एग्रीमेंट का सिर्फ ओवरव्यू दिया है। अगर हम लोग देखें तो इंडिया यूएस के बीच में चार एग्रीमेंट साइन है। एक है जी ओ G S O M I A, जिसका नाम है general security of military information agreement, 2002 में साइन किया गया था, ये सबसे पहला एग्रीमेंट था, ठीक है। उसके बाद एक था logistics exchange memorandum of agreement, जिसको हम लोग लेमुआ बोलते हैं, इसको साइन किया गया था 2016 के अंदर। उसके बाद कोमकासा है, जिसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर रहे हैं, इसे 2018 में साइन किया गया था, ताकि यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये अच्छे से हम लोग जो बातचीत है वो एनक्रिप्टेड बातचीत कर सकें। उसके बाद ये बेका साइन हुआ है 2020 के अंदर, ध्यान रखना। अब आपका हो गया, चलो हमें कोमकासा के बारे में पता चला, इन तीनों अग्रीमेंट के बारे में बताओ। तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, यहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हो, बहुत छोटा सा वीडियो है इंडिया यूएस के डिफेंस अग्रीमेंट्स को लेकर, बेका, लेमुआ, जेएसओआईएमआईए, कोमकासा, ये अग्रीमेंट्स क्या हैं। सिंपल सा यूट्यूब पर जाना, सर्च करना व्हाट इज़ बेका, ठीक है, आगे Deepak Yadav Education लिख देना, आपको ये वीडियो मिल जाएगा, आप बहुत अच्छे से इन सारी चीज़ों को डिटेल में समझ पाओगे, ठीक है। अभी फिलहाल मैंने आप लोग को पूरा सिस्टम समझा दिया है, ये पी एट आई एयरक्राफ्ट आखिरकार क्या है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, लेकिन उससे पहले अभी कुछ रह गया है कि इंडिया यूएस के जो डिफेंस रिलेशन है आखिरकार वो कहां पर स्टैंड करते हैं। अगर हम लोग बात करें यूएस के लिए जो इंडिया है, इंडिया यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कंट्री देखने को मिलता है। और साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें 2018 में शुरुआत हुई थी जीरो से, और इंडिया यूएस का जो डिफेंस ट्रेड है वो आज के टाइम पर बीस बीस बिलियन डॉलर्स तक का पहुंच चुका है साल 2020 के अंदर। तो इंडिया यूएस का डिफेंस ट्रेड कितना पहुंच चुका, 20 बिलियन डॉलर्स का साल 2020 के अंदर। ये आप लोग देख पाओगे एक मेजर इंप्रूवमेंट देखने को मिला दोनों के डिफेंस रिलेशंस के अंदर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और दोनों कंट्रीज का मिलकर आज के टाइम पर एक मेजर फोकस है इंडो पैसिफिक रीजन के ऊपर। ये इंडियन ओशन है, ये पैसिफिक ओशन है, इस पूरे रीजन के अंदर इन दोनों कंट्रीज का मेजर फोकस है कि हम लोग यहाँ पर एक शांति, पीस और स्टेबिलिटी को मेंटेन कर सकें, चाइना का एग्रेशन यहाँ पर रोक सकें। क्लियर हुआ? तो आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल अगेन एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बात करता है लाचित बोरफुकन के बारे में, ठीक है। अब ये कौन थे, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इंडियन एक्सप्रेस ने इस आर्टिकल को कवर किया। ये न्यूज में क्यों है तो आप लोग यहां पर देख पाओगे, अभी रिसेंटली 400 बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी गई है लेजेंडरी ओहोम जनरल लचित बोरफुकन जी की, ठीक है। तो इनकी 400 बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई, तो ध्यान रखना। तो लचित बोरफुकन थे कौन, मैं आपको बताता हूं। इनका जन्म हुआ था ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर 1622 में। उसके बाद जो बोरफुकन थे ये जाने जाते हैं बैटल ऑफ सरायघाट की वजह से। बैटल ऑफ सरायघाट में इनका एक बहुत शानदार सा लीडरशिप देखने को मिला है, जहां पर क्या हुआ, ये मुगल फोर्सेस को हरा देते हैं, ठीक है। तो ये चीज देखने को मिलती है बैटल ऑफ सरायघाट में, जो 1671 में हुआ था। उसके बाद जो लचित बोरफुकन जी हैं, इनके नाम पे ही एक गोल्ड मेडल है, लाचित बोरफुकन गोल्ड मेडल। ये अवार्ड दिया जाता है किसको, जो नेशनल डिफेंस एकेडमी का बेस्ट कैडेट होता है। उसके बाद ये जो मेडल है इसको बनाया गया था 1999 में, तब से यहाँ पर इसको दे रहे हैं ताकि हम लोग डिफेंस जो लोग वाले, जो हमारे पर्सनल से डिफेंस वाले लोग हैं, हम लोग उनको इंस्पायर कर सकें कि बोरफुकन जी का क्या हीरोइज्म रहा है, इन्होंने कैसे सेक्रीफाइस किया। फिलहाल यहाँ पर जो लचित बोरफुकन जी हैं इनकी डेथ होती है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल 1672 के अंदर। नाउ जैसे मैंने आपको बताया बैटल ऑफ सरायघाट के बारे में यहाँ पर चर्चा हुई कि बैटल ऑफ सरायघाट में यहाँ पर क्या हुआ था, इन्होंने एक जीत हासिल करी थी। तो था क्या, मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू देता हूँ। बैटल ऑफ सरायघाट लड़ा गया था कब, 1671 में। कहां पर लड़ा गया था, गुवाहाटी में ब्रह्मपुत्रा रिवर की, जो ब्रह्मपुत्रा नदी है उसके बैंक्स पर यहाँ पर यह लड़ाई हुई थी, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद ये पूरी बैटल हुई थी। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया कि इसके अंदर हमने देखा जो अहोम्स थे, क्योंकि यहाँ पर ये सारे अहोम थे और लचित बोरफुकन जी भी अहोम थे, तो यहाँ पर अहोम की जीत हुई थी मुगल्स के ऊपर, ठीक है। मुगल्स को हरा दिया गया था इस बैटल ऑफ सरायघाट के अंदर। तो I hope आप लोग बैटल ऑफ सरायघाट के बारे में समझ गए होंगे एग्जैक्टली क्या है, प्रीलिम्स में क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है एक्सरसाइज मिलन 2022 के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पे आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस ने इस आर्टिकल को कवर किया है। यहाँ पे क्या बोला गया कि आज के टाइम पर, मतलब ये देखो जो एक्सरसाइज है ये स्टार्ट हो चुकी है, अब लगभग 40 नेशंस जो हैं इसके अंदर हिस्सा ले रहे हैं, ठीक है। और ये जो नेवी एक्सरसाइज है ये यहाँ पर 25 फरवरी से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर ये जो 2020 वाला एडिशन है वही हो रहा है। तो आप कहोगे 2020 में ये अभ्यास नहीं हुआ था, तो नहीं हुआ था। 2020 में जो ये मिलन एक्सरसाइजेस को पोस्टपोन कर दिया गया था और 2022 में किया गया, कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको पोस्टपोन किया गया। नाउ फाइनली अब यहाँ पर ये एक्सरसाइज होती हुई नजर आ रही है। मिलन 2022 की जब हम बात करते हैं तो बोला गया यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन यहाँ पर देखने को मिला है पहली बार, और लगभग 40 कंट्रीज यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगी, अपने वॉरशिप्स को यहाँ पर भेजने वाली हैं, ठीक है। ये जो मिलन एक्सरसाइज का एडिशन है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है। यहाँ पर जो कंट्रीज हैं वो यहाँ पर अभ्यास करेंगी सी के लेवल पर, समुद्र पर अभ्यास किया जाएगा। जो आपस में यहाँ पर नेवीज होंगी वो डिस्कशन करेंगी और भी यहाँ पर बातचीत होगी, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो रिलेशन है वो भी इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। प्लस मिलन 2022 का थीम क्या है, थीम बहुत इंपॉर्टेंट होता है वनडे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो थीम है कैमराडेरा, कोहेशन और कोलेब्रेशन, मतलब भाईचारा और एकजुटता यानी एकता और कोलेब्रेशन आप लोग कह सकते हो, ये इस बार का थीम रहा है मिलन 2022 का। तो मिलन 2022 है क्या? तो बेसिकली एक ये बाइनियल मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज हुआ करता था। इसकी शुरुआत इंडियन नेवी ने करी थी 1995 में अंडमान और निकोबार आइलैंड पर, ठीक है। और यहाँ पर स्टार्टिंग में इसमें चार कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, जो था इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड। 1995 का ये एडिशन था। उसके बाद कंट्रीज इसके अंदर ऐड होती हुई चली गई। फिर उसके बाद यहाँ पर ये जो मिलन एक्सरसाइज है एक्सपेंड होता रहा और यहाँ पर ये एक्ट ईस्ट पॉलिसी के ऊपर ध्यान देता रहा, सागर इनिशिएटिव के ऊपर ध्यान दिया इसने। फिर उसके बाद इंडियन ओशन रीजन के ऊपर भी यहाँ पर ध्यान दिया, ठीक है। इन, इन पूरे एरियाज के ऊपर यहाँ पर आप कह सकते हो ये लोग काम कर रहे हैं, ये अभ्यास यहाँ पर करते हुए नजर आते हैं। देन उसके बाद मतलब मिलन एक्सरसाइज की वजह से यहाँ पर ये जो ग्रुप्स हैं ये और ज़्यादा मजबूत होते हुए नजर आए। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल अगेन एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इंडिया का पहला चीता सेंचुरी के बारे में डिस्कशन यहाँ पर किया जा रहा है। काफ़ी चर्चा में डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल को, आप लोग जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट से रिलेट कर सकते हो। तो The Hindu का आर्टिकल है इंडिया का, अब देखो वेट हुआ समाप्त, हम लोग यहाँ पर अपनी पहला चीता सेंचुरी को ओपन कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, The Hindu ने कवर किया। तो यहाँ पर ध्यान रखना जो मैं आपको नाम बताने वाला हूँ, यह है कुनो पालपुर नेशनल पार्क, ये मध्य प्रदेश के अंदर है। ये यहाँ पर कंट्री का, हमारे देश का पहला चीता सेंचुरी बनेगा। देखो चीता भारत के अंदर पहले ही विलुप्त हो चुका है, खत्म हो चुका है, लेकिन यहाँ पर ये चीता सेंचुरी बनने वाली है और ये पहली सेंचुरी बनेगी भारत के अंदर कुन्ना, कुनो पालपुर नेशनल पार्क के अंदर, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पर बताया गया आ, कि देखो बहुत टाइम से हम लोग चर्चा कर रहे हैं चीता को लेकर आएंगे, लगभग पिछले दस साल से चर्चा हो रही है, लेकिन अब यहाँ पर फाइनली इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। उसके बाद हम लोग चीता की बात करते हैं तो यहाँ पर एक साइंटिफिक नेम है एसिनोनिक्स जुबैटस, ठीक है। ये यहाँ पर बहुत पुराना ये चीता देखने को मिलेगा, ठीक है। जो इसके एंसेस्टर्स हुआ करते थे, इसके पूर्वज हुआ करते थे, वो यहाँ पर पाँच मिलियन साल पहले के पूर्वज हुआ करते थे। तो ये चीता आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है ये जो चीता है ये मियोसीन एरा से बिलोंग करता है, मतलब इसके जो पूर्वज है वो मियोसीन एरा से बिलोंग करते थे। मियोसीन एरा कौन सा है, तो आप जब देखते हो अर्थ यहाँ पर 4.6 बिलियन ईयर्स पहले बना, ठीक है। इसके बाद अलग अलग पीरियड आते रहे, एर्केन, प्रोटो, प्रोटेरोजोटिक, उसके बाद कैम्ब्रियन, ओरोडिविशन, ये अलग अलग पीरियड आए। इसमें अगर हम लोग मेजरली बात करें तो एक था पेलियोजोइक, दूसरा मीसोजोइक और तीसरा था सेनोजोइक। तो सेनोजोइक के अंदर ही यहाँ पर आप कह सकते हो लगभग 2.3 मिलियन ईयर्स एगो की यहाँ पर बात हो रही है। ये टाइम पीरियड था मियोसीन का, ठीक है, ये आप लोग इसको ध्यान रख सकते हो। फिर उसके बाद धीरे धीरे यहाँ पर ह्यूमन का इवोल्यूशन हुआ, ये आप लोगों को इस पिक्चर के अंदर दिख रहा होगा। क्लियर हुआ? तो जो चीता है ये दुनिया का सबसे ज़्यादा तेज भागने वाला मैमल है, ऐसा बोला जाता है। प्लस जब हम लोग इसको आईयूसीएन स्टेटस के अंदर देखते हैं तो आईयूसीएन स्टेटस के अंदर ये रेड लिस्ट की कैटेगरी के अंदर आता है, तो आप लोग इसको भी ध्यान रख सकते हो। मतलब कि रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आता है, वल्नरेबल मतलब काफ़ी खतरे में है, इसको प्रोटेक्शन देने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। और जो ये कंट्री का, अगर हम लोग बात करें हमारे देश का लास्ट चीता देखने को मिला था छत्तीसगढ़ के अंदर, इसकी डेथ हुई थी 1947 में। और चीता भारत के अंदर एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, मतलब पूरी तरह से खत्म हो चुका था 1952 में। तो बहुत पुरानी बात है, बहुत पहले ही चीता पूरी तरह से इंडिया में खत्म हो चुका है। नाउ जो एशियाटिक चीता है, ये देखो, एक मैंने अभी यहाँ पर नाम ध्यान रखना, ये एशियाटिक चीता लिखा है। एशियाटिक चीता है, ये भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड, मतलब क्रिटिकली एंडेंजर्ड बिल्कुल खत्म होने के बिल्कुल करीब में है, बहुत कम जनसंख्या है, बहुत कम जनसंख्या। एग्जैक्टली यहाँ पे बोला गया जो एशियाटिक चीता है ये सिर्फ और सिर्फ ईरान के अंदर देखने को मिलता है, और मतलब यहाँ से खत्म हो तो पूरे दुनिया से यहाँ पर ये एशियाटिक चीता खत्म हो जाएगा। तो ये अगेन बहुत ज़्यादा कंसर्न में देखने को मिलता है। तो चीता के बारे में मैंने आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे दी है, बट ये ज़रूर ध्यान रखना चीता को लेकर जो पहला चीता सेंचुरी है ये आपको कुनो पालपुर नेशनल पार्क के अंदर मध्य प्रदेश में देखने को मिलने वाली है। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। नाउ अब आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। आई होप आप लोगों ने सभी आर्टिकल्स को अच्छे से कवर किया, सभी आर्टिकल्स अच्छे से कवर हो चुके हैं, तो क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, इनके आंसर्स आप लोग डेफिनेटली सॉल्व कर पाओगे। पहला क्वेश्चन बोलता है जो चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये लोकेटेड है यूक्रेन की कैपिटल कीव से 130 किलोमीटर दूर एक जगह है जिसका नाम आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला क्वेश्चन, लगभग छह पी एट आई, मतलब जो पी एट आई जो विमान है वो हम लोगों ने यहाँ पर एक तरीके से इसका अग्रीमेंट किया है, इसका फाउंडेशन अग्रीमेंट यहाँ पर भारत ने साइन किया है। तो इसके अंदर एक सिस्टम है एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम का। तो एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम भारत ने भारत को क्यों मिल रहा है? क्योंकि यूएस ने यहाँ पर एक अग्रीमेंट साइन कर रखा है। एग्जैक्टली चलो मैं बता देता हूँ, कोमकासा अग्रीमेंट है। कोमकासा की फुल फॉर्म क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, देखते हैं यहाँ पर कितने अच्छे से आप लोगों ने इसको सुना है। अगला क्वेश्चन, जो बैटल ऑफ सरायघाट है ये लड़ा गया था ब्रह्मपुत्रा की बैंक्स पर, लेकिन ये कौन सी जगह पे लड़ा गया था उस जगह का नाम बताना है। ये 1671 की बात है। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक one of the greatest naval battle, मतलब ऊपर यही बैटल ऑफ सरायघाट के बारे में चर्चा हो रही है, तो बैटल ऑफ सरायघाट के अंदर किसने जीत हासिल करी और किसके ऊपर हासिल करी थी, उन दोनों के नाम लिखने हैं। अगला क्वेश्चन, जो मिलन एक्सरसाइज थीम है 2022 वाला, तो उस थीम का नाम भी बता दो फटाफट, ठीक है, तीन शब्द हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या बोलता है, मध्य प्रदेश के अंदर एक यहाँ पर सेंचुरी है जो कि भारत की पहली चीता सेंचुरी यहाँ पर बनने वाली है, उसका नाम नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। अगला क्वेश्चन, जो एशियाटिक चीता है इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रखा गया है आईयूसीएन रेड लिस्ट के थ्रू, और बोला जाता है यहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ एक देश में देखने को मिलता है, तो एशियाटिक चीता कौन से देश में देखने को मिलता है आपको इसका नाम भी बताना है। आई होप आप लोग इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आप लोग प्रॉपरली दे पाओगे। नाउ अब फटाफट हम लोग यहाँ पर एक ओवरव्यू लेने वाले हैं, एक रिवीजन लेने वाले हैं, और इस रिवीजन के अंदर ही आपको मे बी सारे क्वेश्चंस के आंसर्स भी पता चल जाने वाले हैं। तो पहले हम लोगों ने चेरनोबिल डिजास्टर के बारे में समझा, दुनिया का सबसे भयंकर परमाणु हादसा चेरनोबिल डिजास्टर क्या था, ठीक है। ये यहाँ पर यूएसएसआर जो पहले हुआ करता था तब ये पूरा का पूरा डिजास्टर हुआ था। यूएसएसआर कैसे कब टूटा मैंने आपको ये बताया। उसके बाद यहाँ पर एक रिएक्टर मेल फंक्शन हुआ था, ये मैंने आप लोगों को बताया। उसके बाद यहाँ पर आपका जो पहले क्वेश्चन है उसका जवाब यह है कि जो ये प्लांट है चेरनोबिल डिजास्टर का, ये यूक्रेन की कैपिटल कीव से 130 किलोमीटर दूर प्रिप्यात नामक जगह पर ये लोकेटेड है।
फिर उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया कि रशिया चेरनोबिल को क्यों कैप्चर करना चाहता है, रशिया को क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग को लेकर, ठीक है। यहाँ पे इंडियन एक्सप्रेस ने इस आर्टिकल को दिया, हमने समझा कि भारत कैसे ग्रो करने वाला है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के अंदर दुनिया भर का कितना पैसा खर्चा जा रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कैसे बनती है, मैंने आपको ये दो वीडियोस दिखाए, आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ है। एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग का इंपॉर्टेंस क्या है, जीडीपी के अंदर कैसे कंट्रीब्यूट करेगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को कैसे यहाँ पर बढ़ावा देगा। प्लस पी एट आई एयरक्राफ्ट के बारे में हम लोगों ने जाना। नेवी को अभी हमारा बारहवां ये एयरक्राफ्ट मिला है जो कि एक मैरीटाइम मतलब समुद्र के लेवल पर दस्तक मारने का काम करता है। पी एट आई भारत के नेवी का खुद का एक इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है। जब से हम लोगों ने इसको इंडक्ट कर रखा है 2013 से, काफ़ी उड़ान हम लोग इसको लेकर भर चुके हैं। पी एट आई एयरक्राफ्ट यहाँ पर पी एट ए पोसाइडन एयरक्राफ्ट का ही यहाँ पर आपको ये वेरिएंट देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर इसके फीचर्स क्या क्या है वो हम लोग ने डिस्कस किए। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया जो पी एट आई एयरक्राफ्ट है इसके अंदर एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम इंस्टॉल रहेगा। क्यों? क्योंकि भारत ने एक अग्रीमेंट यूएस के साथ ऑलरेडी साइन कर रखा है जिसका नाम है कोमकासा। कोमकासा की फुल फॉर्म है कम्युनिकेशन कंपैटिबिलिटी सिक्योरिटी अग्रीमेंट। उसके बाद कोमकासा एग्रीमेंट क्या होता है हमने समझा। बाकी चारों अग्रीमेंट जियो से एम आई है, लेमुआ, कोम, सिसोमिया और उसके बाद बीका, ये कौन कौन से एग्रीमेंट्स हैं हमने डिटेल में इसके बारे में डिस्कशन किया। उसके बाद इंडिया डिफेंस के रिलेशंस के बारे में जाना, किस प्रकार से ग्रोथ देखने को मिली है। लचित बोरफुकन जी के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आर्टिकल था, अभी 400 जो 400 ही बर्थ एनिवर्सरी है इसको सेलिब्रेट किया गया है। और यहाँ पर इनका जन्म कब हुआ था मैंने आपको बताया, बैटल ऑफ सरायघाट के अंदर इनका एक बहुत बड़ा रोल था। बैटल ऑफ सरायघाट लड़ी गई थी 1671 में ब्रह्मपुत्रा रिवर की बैंक पर, कहाँ पर? गुवाहाटी के अंदर, ये ध्यान रखना। साथ साथ जो बैटल ऑफ सरायघाट है यहाँ पर अहोम की जीत हुई थी मुगल्स के ऊपर, ये मैंने आप लोगों को बताया है। एक्सरसाइज मिलन 2022 के बारे में डिस्कशन किया हम लोगों ने। अभी 40 नेशंस यहाँ पर हिस्सा ले रहे हैं, स्टार्ट हो चुकी है। मिलन 2022 का थीम क्या है? इसका थीम है कैमराडरे, कोहेशन और कोलेब्रेशन। आई होप आपको ये भी याद था। फिर उसके बाद इंडिया की फर्स्ट चीता सेंचुरी के बारे में डिस्कशन किया। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये जो कुनो पालपुर नेशनल पार्क है ये मध्य प्रदेश के अंदर, ये यहाँ पर भारत का पहला फर्स्ट एवर चीता सेंचुरी बनने वाला है। फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया जो एशियाटिक चीता है ये बेसिकली आज के टाइम पर सिर्फ और सिर्फ ईरान के अंदर देखने को मिलता है और बहुत ज़्यादा खतरे में है, इसको ना बचाया गया तो इसकी प्रजाति हो जाएगी पूरी तरह से ख़त्म। क्लियर हुआ? तो ये हमारे यहाँ पर आर्टिकल भी होते हैं खत्म। इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आगे भी प्रोवाइड करवाएं, इनको भी आप लोग चेक कर सकते हो। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।